Panchtantra का प्रथम तंत्र है मित्र भेद। मित्र भेद के अंतर्गत आने वाली कहानियों को आइए सुनते हैं। दक्षिण के किसी राज्य में महिलारोप्य नाम का एक नगर था। उसमें वर्धमान नाम का एक वैश्य रहता था। उसने धर्मानुसार व्यापार करके प्रचुर संपत्ति एकत्रित कर रखी थी। एक रात बिस्तर पर लेटे हुए उसके मन में एक विचार आया कि इतना धन होने पर भी और अधिक धन कमाना चाहिए, क्योंकि संसार में ऐसी कोई भी वस्तु नहीं जो धन से प्राप्त न की जा सकती हो। धनवान व्यक्ति से सभी मित्रता करना चाहते हैं। अपूज्य होते हुए भी पूज्य समझा जाता है। संपन्न व्यक्तियों से शत्रु भी सज्जनता का व्यवहार करते हैं। कैसा अनर्थ है कि जो निर्धन के आत्मजन भी उसके प्रति दुर्जनता का व्यवहार करते हैं। धनोपार्जन के छह उपाय हैं: भिक्षा, नौकरी, खेती, विद्या, सूद पर ऋण देना और व्यापार। व्यापार धन कमाने का श्रेष्ठ उपाय है। व्यापार भी कई प्रकार का होता है। उनमें सबसे अच्छा विदेश से क्रय की गई वस्तुओं का आयात निर्यात करना है। यह विचार करके वर्धमान ने नगर से बाहर जाने का निर्णय लिया। गुरुजनों की आज्ञा से शुभ मुहूर्त में विक्रय योग्य वस्तुओं को गाड़ी में लदवाकर मथुरा की ओर प्रस्थान किया। उसकी गाड़ी को संजीवक और नंदक नाम के दो बलिष्ठ बैल खींच रहे थे। वर्धमान की गाड़ी जब यमुना के किनारे पहुँची तो संजीवक नाम का बैल दलदल में फंस जाने के कारण जुए को तोड़कर वहीं बैठ गया। खींचातानी में उसकी टांग भी टूट गई। संजीवक की दुर्दशा से वर्धमान बहुत दुखी हुआ। तीन रात तक उसने बैल के स्वस्थ होने की प्रतीक्षा की। सारथी और उसके साथियों ने एक स्वर में कहा कि हिंसक पशुओं से भरे इस जंगल में रुककर सबके प्राण संकट में डालना ठीक नहीं। थोड़े के लिए अधिक की हानि नहीं उठानी चाहिए। बुद्धिमानी इसी में है कि थोड़े को सहर्ष छोड़कर अधिक की रक्षा की जाए। साथियों के आग्रह पर वर्धमान ने संजीवक को रक्षकों के हवाले करके आगे प्रस्थान किया। रक्षकों ने भी जंगल को भयानक समझकर संजीवक को वहीं छोड़ दिया। दूसरे दिन वर्धमान से मिलकर कहा कि स्वामी, संजीवक तो मर गया, आपका प्रिय समझकर हमने उसे जला दिया। उसकी बात सुनकर व्यापारी ने अपने प्रिय बैल के अन्य अंतिम संस्कार भी पूरे किए। वह बहुत दुखी हुआ। उधर संजीवक यमुना तट की हरी घास और शीतल वायु के सेवन से स्वस्थ होने लगा। दिन भर यमुना के तटों को सींगों से तोड़ना और मदमस्त होकर इधर उधर दहाड़ता फिरता था। किसी ने ठीक कहा है कि भाग्य द्वारा संरक्षित वस्तु अरक्षित होने पर भी बची रहती है और दुर्भाग्यवश सुरक्षित वस्तु भी नष्ट हो जाती है। एक दिन यमुना तट पर पिंगलक नाम का एक शेर अपने अनुयायियों के साथ प्यास बुझाने आया। जब उसने संजीवक की गंभीर दहाड़ को दूर से ही सुना तो डर कर बरगद के पेड़ के नीचे चतुर्मंडल व्यूह बनाकर बैठ गया। उसके चतुर्मंडल व्यूह में प्रथम पंक्ति में राजा, दूसरी पंक्ति में विश्वस्त मंत्री व सामंतगण, तृतीय पंक्ति में सैनिक और चतुर्थ पंक्ति में गुप्तचर, सीमा रक्षक व सेवकादि रहते हैं। सिंह पिंगलक के दल के पीछे पीछे दो पदच्युत सियार करकटक और दमनक पुनः प्रतिष्ठित होने के लिए चलते थे। स्वामी पिंगलक को प्यासा होने पर भी बिना पानी पिए अचानक इस तरह बैठे देखकर आपस में दोनों परामर्श करने लगे। दमनक बोला कि मित्र करटक, क्या बात है, हमारे स्वामी अपने दल के साथ बरगद के नीचे निराश से किस चिंता में बैठे हैं? करटक प्रत्युत्तर में बोला, भाई हमें इस सब बातों से क्या लेना देना, तुम्हें पता नहीं है कि जो व्यक्ति बिना कार्य के कुछ करने की इच्छा रखता है वो कील उखाड़ने वाले बंदर की तरह नष्ट हो जाता है। ऐसा कैसे होता है? दमनक ने आश्चर्य से पूछा। करकट बोला, सुनो फिर बंदर की कहानी।